जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पड़ जाएं तो आवाज बुलंद करनी पड़ती है। बोल कि लब आजाद हैं तेरे, NewsClick पर मेरे साथ। बोल के लब आजाद हैं तेरे में आज मुद्दे दो हैं। मोदी सरकार की सेना में भर्ती को लेकर जो महत्वाकांक्षी योजना है अग्निपथ, उसको लेकर बिहार, उत्तर प्रदेश और देश के कई स्थानों पर जबरदस्त हिंसा की खबरें आ रही हैं। कई जगहों पर बस को आग के हवाले कर दिया गया है, कहीं पर ट्रेनें जला दी गई हैं। इस हिंसा की जिम्मेदारी किसकी है, उसकी बात करेंगे। मुद्दा नंबर दो, क्या आप जानते हैं कि न्यूज चैनल्स की जो नियामक अथॉरिटी है एनबीडीए, उसने एक फरमान जारी किया है कई न्यूज चैनल्स को जिन्होंने छात्र नेता उमर खालिद के खिलाफ भड़काऊ कार्यक्रम चलाए थे, यहां तक कि उन्हें आतंकवादी तक करार दिया था। नियामक अथॉरिटी ने कहा है कि इन तमाम कार्यक्रमों को हटाया जाए, मगर बड़ा प्रश्न, न्यूज चैनल सुधरेंगे कब? इन्होंने कई मुद्दों पर इतने शर्मनाक कार्यक्रम चलाए दोस्तों, उसकी पूरी तफसील मैं आपके सामने पेश करूंगा। मगर सबसे पहले आपके स्क्रीन पर यह बिहार का नजारा दोस्तों, आप देखिए यहां पर ट्रेन जलाई जा रही है। क्यों? क्योंकि बेरोजगार युवा इस बात को लेकर नाराज है कि मोदी सरकार अग्निवीर योजना लेकर आई है। अग्निपथ कार्यक्रम के तहत अग्निवीर योजना, जिसके अंतर्गत चार साल के लिए आपको सेना में भर्ती किया जाएगा। चार साल बाद चार युवाओं में से तीन को आजाद छोड़ दिया जाएगा, सिर्फ एक को सेना में रखा जाएगा। आज की तारीख में मैं कुछ सवाल पूछना चाहता हूं इस सरकार से। जब आपने यह योजना बनाई थी, क्या आपने आपस में यह बात बिल्कुल नहीं की थी कि इस देश में इस वक्त सबसे बड़ी समस्या बेरोजगारी है? क्या उस युवा के मन में यह सवाल नहीं होगा कि चार साल बाद मेरा क्या होगा? सबसे बड़ी बात। दूसरी बात, आप उस युवा को मिलिट्री ट्रेनिंग देंगे, हथियारों की ट्रेनिंग देंगे और फिर उसे आजाद छोड़ देंगे समाज के अंदर। क्या आपको अंदाजा है कि अगर वो युवा फ्रस्ट्रेटेड रहा, नाराज रहा, तो उसका क्या असर समाज पर पड़ने वाला है? क्या आपने कभी यह सोचा कि आपके पास कोई विकल्प मौजूद नहीं है उसके रोजगार के लिए? बड़ी-बड़ी बातें आप कर रहे हैं, मगर उसके विकल्प के तौर पर आप क्या सोच रहे हैं? उसके अलावा भारतीय सेना से जुड़ा एक जज्बा होता है। अगर युवा सेना में यह सोचकर नौकरी करेगा कि भाई चार साल बाद मेरी नौकरी चली जाएगी या जा सकती है, तो वो क्या उसी जज्बे के साथ देश की सीमाओं की रक्षा करेगा? जब यह पूरी योजना बनाई गई थी तो क्या देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी या रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह या गृह मंत्री अमित शाह के जहन में यह बात आई होगी? और सबसे अजीबोगरीब और हास्यास्पद बात यह है कि जब मोदी सरकार के सबसे बड़े मंत्री और पूर्व सैनिक, पूर्व सेना प्रमुख जनरल वीके सिंह से इस बारे में, यानी कि अग्निपथ योजना के बारे में सवाल पूछा गया, तो उन्हें कुछ भी नहीं पता था।
सेना का ढांचा ही बिगड़ जाएगा।
देखिए, कोई भी नई चीज़ आती है उसके बारे में तब तक पता नहीं चलता जब तक वो ज़मीन पर नहीं आती है।
आप तो जनरल रह चुके हैं सर।
मैं क्या कह रहा हूँ आपको, जब तक ज़मीन पर नहीं आती है। मेरे को, मैं इसके बनाने के अंदर शामिल नहीं हूँ, मुझे इसके बारे में ज़्यादा मालूम नहीं है। कल योजना अनाउंस हुई है, देखते हैं समय पर क्या होता है, क्या चीज़ नहीं होती।
मगर सबसे शर्मनाक बात दोस्तों, मैंने हमेशा कहा है कि प्रदर्शन करने का अधिकार सबको है, अपनी बात रखने का अधिकार सबको है, मगर जिस तरह से ये ट्रेन को जला दिया गया, ये बहुत शर्मनाक है। मैंने बार बार कहा, इस देश के सामने ढेरों मिसालें हैं कि सत्याग्रह के रास्ते, अहिंसात्मक आंदोलन के जरिए आप अपनी बात पेश कर सकते हैं। अगर कल आपको सेना में भर्ती होना है तो क्या आप इस तरह की मिसाल पेश करेंगे? क्या इस मानसिकता वाले हमारी सेना में जाएंगे? बहुत ही शर्मनाक तस्वीर है दोस्तों। राहुल गांधी ने भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर कड़ा प्रहार किया है इस मुद्दे पर। उन्होंने कहा है, ना कोई रैंक, ना कोई पेंशन, ना दो साल से कोई डायरेक्ट भर्ती, ना चार साल के बाद स्थिर भविष्य, ना सरकार का सेना के प्रति सम्मान। देश के बेरोजगार युवाओं की आवाज सुनिए, इन्हें अग्निपथ पर चलाकर इनके संयम की अग्नि परीक्षा मत लीजिए प्रधानमंत्री जी। और मैं आपको एक वीडियो दिखाना चाहता हूं, उत्तर प्रदेश पुलिस और बुलंदशहर का यह वीडियो है। आप देखिए किस तरह से ये जो छात्र हैं, ये जो बेरोजगार हैं, पुलिस से भिड़ रहे हैं। पुलिस बहुत प्यार से उन्हें समझाने की कोशिश कर रही है। पुलिस यहां पर कहीं पर भी उग्र नहीं है। पुलिस उन्हें समझाने का प्रयास कर रही है। कई जगहों पर लाठी डंडे शुरू हुए, लगे भी। मगर मैं इस वीडियो के बारे में एक सवाल पूछना चाहता हूं। कुछ दिनों पहले कई मुसलमानों को लगा कि भारतीय जनता पार्टी की प्रवक्ता nupur sharma ने हजरत मोहम्मद साहब के बारे में आपत्तिजनक बयान दिया। आज तक, इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, nupur sharma से पुलिस ने पूछताछ तक नहीं की। वो नमाजी मुसलमान सड़क पर उतरा, हिंसा हुई। मैंने उसकी भी आलोचना की थी कि ऐसा हिंसा करने का किसी को अधिकार नहीं है। मगर सरकार ने क्या किया? आफरीन फातिमा के घर पे बुलडोजर चला दिया। कई जगहों पर इसी तरह से बुरी तरह से बुलडोजर चलाया गया। रांची में दो लोगों की जान भी चली गई। जिन लोगों ने ट्रेनें जलाई या बसों को आग के हवाले किया, इस सरकार की हिम्मत नहीं होने वाली उन पर कोई एक्शन लेने की। मैं एक बात स्पष्ट कर दूं, इस देश में प्रदर्शन करने का अधिकार सबको है। जो मांग Agnipath scheme के खिलाफ युवा रख रहा है, उठा रहा है, वो जायज है, मगर हिंसा करने का अधिकार किसी को नहीं है। मगर इससे जुड़ा मेरा दूसरा सवाल है कि जब मुसलमान सड़क पर उतर कर आता है, प्रदर्शन करता है, कई जगह पे हिंसा होती है, तो कड़ी कार्रवाई की जाती है। कुछ मामलों में होनी भी चाहिए, मगर आप जानते हैं बुलडोजर, कोई भी कानून का कोई भी सफा, कानून का कोई भी पन्ना बुलडोजर की इजाजत नहीं देता।
यहां तक कि आज जब सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई इस मामले में तो जस्टिस साहब ने कहा कि आप बुलडोजर ऐसे ही नहीं चला सकते, आपको पहले नोटिस देना होता है। ऐसे ढेरों फरमान हैं, ये अंतर्राष्ट्रीय कानून के खिलाफ है। मगर मैं आपको सिर्फ यही बतला रहा हूं, प्रदर्शनकारी और प्रदर्शनकारी का फर्क। जब किसान भी उतरा था सड़क पर, आपको याद होगा किस बेरहमी के साथ उसे पीटा गया था। क्यों? क्योंकि उस वक्त के प्रचार तंत्र को यह लग रहा था कि भाई एक खास समुदाय से अधिकतर किसान जो है सड़क पर आए हैं, इसलिए हमारे हिंदू वोट बैंक को कुछ नहीं होगा। उस पर बेरहमी की गई थी, उसे बदनाम किया गया था, उसे आतंकवादी, खालिस्तानी तमाम शब्दों से नवाजा गया था। मैं फिर आपसे कह रहा हूं, किसानों ने इसकी मिसाल दी, अहिंसात्मक आंदोलन किया, सफलता उन्होंने पाई। शाहीन बाग ने मिसाल दी, अहिंसात्मक आंदोलन किया, मामला वहीं रुक गया। मैं उन छात्रों से, उन बेरोजगार युवकों से अपील करना चाहता हूं जो अग्निपथ के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं, मोदी सरकार की सेना भर्ती योजना के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं, हिंसा का रास्ता मत अपनाइए। इस देश में ढेरों ऐसी मिसाल हैं कि अहिंसात्मक आंदोलन ही सफल साबित हुआ है। यह गलत मिसाल है। अगर आप इस तरह की मिसाल देंगे तो देश के अंदर आंदोलनों का चेहरा बदल हो जा, बदल जाएगा और विकृत हो जाएगा, जो अपने आप में बहुत शर्मनाक बात है। इसलिए ऐसी मिसालें न दी जाएं। और सरकारों से भी मेरी अपील कि प्रदर्शनकारी और प्रदर्शनकारी के बीच का फर्क ना हो, कम से कम मजहब के आधार पर तो बिल्कुल भी नहीं। और आज की दूसरी खबर, क्या आप जानते हैं कि एनबीडीएसए ने एक आदेश दिया है जो कि ब्रॉडकास्टर्स की नियामक अथॉरिटी है कि Zee News, Zee Hindustan, India TV, Aaj Tak Umar Khalid के खिलाफ उन्होंने जिस तरह के कार्यक्रम चलाए हैं उसे हटाया जाए। और मैं आपको उसकी एक मिसाल देना चाहूंगा। एनबीडीएसए की बाकायदा प्रेस रिलीज है कि उमर खालिद के खिलाफ किस तरह के शब्दों का इस्तेमाल किया गया था। उमर खालिद दिल्ली दंगों का मास्टरमाइंड है। उमर खालिद ने दिल्ली दंगों की साजिश रची। उमर खालिद ने दिल्ली जला दी। उमर खालिद कॉमरेड नहीं है, एक दंगेबाज है। उमर खालिद और शारजील इमाम सबसे बड़े मास्टरमाइंड है। यहां तक कि उमर खालिद को आतंकवादी भी बताया गया। उमर खालिद एक आतंकवादी है। इस बात को लेकर एनबीडीएसए ने किन किन न्यूज चैनल्स को फिर से पढ़िए, Zee News, Zee Hindustan, India TV और आज तक पर इन कार्यक्रमों को हटाने का फरमान जारी किया है। कितनी बार ये न्यूज चैनल्स ये कचरा करेंगे, जहर उगलेंगे। अभी वो मामला अदालत में है। यूएपीए के अंतर्गत उमर खालिद को जेल में बंद कर दिया गया है। अब भी दिल्ली पुलिस जो है अपनी चार्जशीट जो उन्होंने दाखिल की है वो न्यूज चैनल्स पर अध कचरे, अध पके ज्ञान और इंफॉर्मेशन के आधार पर जो है वो दर्ज की गई है चार्जशीट।
मगर इस तरह से उमर खालिद को बदनाम किया गया। मगर बात सिर्फ उमर खालिद की नहीं है, आपकी स्क्रीन पर देखिए, एनबीडीएसए ने इसी तरह से न्यूज 18 के इस कार्यक्रम को लेकर सख्ती की थी। इसके अंदर इन्होंने थूक जिहाद चलाया था, यानी कि इस एंकर ने यह बतलाने का प्रयास किया था कि मुसलमान जो हैं उन्होंने देश के खिलाफ जिहाद छेड़ दिया है थूक के लिहाज, थूक के जरिए, जबकि अधिकतर जो खबरें इस कार्यक्रम में चली थीं झूठी थीं, फेक थीं। हालाँकि मुझे ताज्जुब नहीं है दोस्तों, क्योंकि इसी एंकर के खिलाफ आप जानते हैं राजस्थान में तीन एफआईआर दर्ज है। इसने एक बहुत बड़ा झूठ बोला था। इसने झूठ ये बोला था कि जहांगीरपुरी में जो बुलडोजर चलाया गया था उसी के बदले में अलवर में 300 साल पुराना मंदिर गिराया गया था, जबकि आप जानते हैं अलवर की घटना जहांगीरपुरी की घटना से दो दिन पहले हो गई थी। अब यह अलग बात है कि अशोक गहलोत सरकार काफी ढीली है, इसलिए उन्होंने कार्रवाई करने में बहुत देरी की। मैं आपको बतलाना चाहूंगा दोस्तों, एनबीडीएसए ने उस वक्त इस थूक जिहाद कार्यक्रम पर क्या कहा था। In the order issued on Monday and signed by Justice A.K. Sikri, the broadcast regulator maintained that language used by the anchor was unacceptable. जो भाषा वो एंकर इस्तेमाल कर रहा था वो स्वीकार्य नहीं था। And some of the video shown during the show were fake. कई वीडियोस जो दिखाए गए थे वो नकली थे, वो फर्जी थे। It noted that the debate amounted to generalizing the issue and the targeting of a particular community. यानी कि उस डिबेट के जरिए सिर्फ समुदाय विशेष पर निशाना साधा गया था और कुछ नहीं। ये न्यूज चैनल सुधरते क्यों नहीं? ये न्यूज चैनल सिर्फ समाज के अंदर जहर क्यों बोना चाहते हैं? ये न्यूज चैनल समाज को दंगे में क्यों झोंकना चाहते हैं? मेरा सीधा सा सवाल है, आखिर क्यों? और बात यहां तक सीमित नहीं है दोस्तों, आपको बताना चाहूंगा सुशांत सिंह राजपूत मामले में भी न्यूज ब्रॉडकास्टिंग अथॉरिटीज ने चार न्यूज चैनल से कहा था माफी मांगी। कुछ चैनल्स ने तो सुशांत सिंह राजपूत के झूठे ट्वीट्स चलाए थे, यानी कि ये ट्वीट सुशांत सिंह राजपूत ने किए थे, सरासर गलत जानकारी। खबर देखिए, The News Broadcasting Standards Authority has directed television channels Aaj Tak, Zee News, News 24 and India TV to comply with its order to issue an apology for its insensitive reporting, sensationalized reporting of actor Sushant Singh Rajput. आपके सामने खबर देखिए। मगर ये न्यूज चैनल्स दोस्तों कभी नहीं सुधरते हैं। यहां तक कि आज तक ने इसके खिलाफ अपील भी की थी, मगर उस अपील को खारिज कर दिया गया था।
मैं आपको बतला रहा हूं, चाहे इंसान जिंदा हो मुर्दा हो, इन न्यूज चैनल्स में थोड़ी सी भी संवेदनशीलता नहीं है। इनका मकसद सिर्फ टीआरपी होता है, इनका मकसद सिर्फ एक पॉलिटिकल पार्टी की सेवा करना होता है, इनका मकसद सिर्फ सरकार के हाथों सरकारी ग्रांट, सरकारी विज्ञापन हासिल करना होता है और इसके अलावा कुछ नहीं। पत्रकारिता से इनका दूर दूर तक नाता नहीं। कितने शर्म की बात है। बदनसीबी से दोस्तों ये लोग आगे सुधरने भी नहीं वाले हैं, बद से बदतर होते जाएंगे। ये तमाम फरमान जो इनके खिलाफ जारी किए जाते रहेंगे, ये लोग कुछ नहीं करने वाले हैं। यही तमाम चीजें चलती रहेंगी, अभी भी चली हैं, आगे भी चलती रहेंगी। कितने शर्म की बात है। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।